Very good morning all of you. आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं रोहित मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने कॉलेज के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज जो मेरी क्लास होगी वो होगी पेस्ट ऑफ फील्ड क्रॉप के बारे में, ठीक है। पेस्ट ऑफ फील्ड क्रॉप के अंतर्गत जो मेरा टॉपिक होगा वो होगा गन्ने के प्रमुख कीट, ठीक है। गन्ने की फसल में लगने वाले प्रमुख कीटों के बारे में मैं पढ़ा रहा हूँ आपको। तो गन्ने के में लगने वाला जो प्रमुख कीट है, दूसरा कीट आज मैं पढ़ाऊँगा जिसका नाम है गुरदासपुर बोरर, ठीक है, गुरदासपुर बेधक। तो ये कीट जो है वो गन्ने का काफ़ी महत्वपूर्ण कीट है, इसके बारे में आइए हम डिस्कशन करते हैं, ठीक है। गुरदासपुर बेधक, ठीक है, गन्ने का गुरदासपुर, गुरदासपुर बेधक कीट। तो ठीक है, गन्ने का यानी शुगर केन क्रॉप्स का जो गुरदासपुर बेधक जो कीट है वो काफ़ी महत्वपूर्ण कीट है, है गन्ने की फसल में और काफ़ी अधिक नुकसान जो है वो पहुंचाता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे इसके नाम के बारे में। तो इसका जो गुरदासपुर बेधक नाम क्यों पड़ा, इसका जो है वो गुरदासपुर बेधक इसलिए पड़ा क्योंकि सबसे पहले ये पंजाब के गुरदासपुर नामक स्थान पर देखा गया था, ठीक है। सबसे पहले ये पंजाब के गुरदासपुर नामक स्थान पर गन्ने की फसल में देखा गया था, इसीलिए इसका नाम गुरदासपुर बोरर भी रख दिया गया, ठीक है। और इसके अन्य नाम भी हैं, जैसे इसे देहरादून बेधक भी कहते हैं, ठीक है। और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है एसिगोना, एसिगोना स्टैनेलस, ठीक है, एसिगोना स्टैनेलस इसको कहते हैं। उसका ऑर्डर जो है वो है लेपिडोप्टेरा, इसकी जो फैमिली है वो पायरिलिडी है, ठीक है। इसके जो होस्ट प्लांट हैं, पौधे हैं गन्ना, मक्का, ज्वार, बाजरा आदि, ठीक है। तो इसका जो होस्ट प्लांट है, पोषक पौधे हैं, वो है गन्ना, मक्का और ज्वार में प्रमुख रूप से ये कीट जो है वो देखा गया है। इसके अलावा इसका डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो इसका भारत के लगभग सभी प्रदेशों में, मुख्यतः उत्तर प्रदेश, पंजाब, मध्य प्रदेश तथा राजस्थान में पाया जाता है, ठीक है। तो भारत में जहाँ पर गन्ने की खेती की जाती है वहाँ पर मोस्टली ये पाया जाता है। उत्तर प्रदेश हो गया, आपका राजस्थान हो गया और जो है मध्य प्रदेश हो गया, पंजाब हो गया और आपके तमिलनाडु हो गया, वहाँ पर यह कीट जो है वो प्रमुख रूप से पाया जाता है, ठीक है। तो इसके डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो गई। तो ये इसके बारे में कुछ मेजर पॉइंट्स थे। और इसके बारे में सर्वप्रथम ये कहाँ देखा गया था, पंजाब के गुरदासपुर क्षेत्र में पाया गया था और इसी को गुरदासपुर बेधक कहते हैं, ठीक है। तो ये पंजाब के गुरदासपुर में सबसे पहले पाया गया था, तभी से इसका नाम जो है वो गुरदासपुर बेधक रख दिया गया है। इसकी सूढ़ी अवस्था ही हानि पहुंचाती है, इसे काटने तथा चबाने वाले मुखांग होते हैं।
तो छात्रों इसके बारे में बात की जाए तो जो इसकी सबसे हार्मफुल स्टेज होती है, सबसे नुकसानदायक जो अवस्था होती है वो होती है सूढ़ी अवस्था। सूढ़ी अवस्था में सबसे ज़्यादा ये नुकसान जो है वो पहुंचाता है और इसके प्रौढ़ साइफनाकार मुखांग होते हैं तथा यह हानि जो है वो नहीं पहुंचाते हैं। मतलब इसके जो एडल्ट होते हैं, प्रौढ़ कीट होते हैं, वो काफ़ी कम नुकसान जो है वो पहुंचाते हैं। और जो इसके, जो इसके लार्वी होती है, सूढ़ी अवस्था होती है, वो सबसे ज़्यादा हानिकारक जो है वो होती है। और इस कीट के द्वारा सबसे अधिक क्षति जो है जुलाई और अगस्त के महीने में होती है। इस अवस्था में ये काफ़ी वेजिटेटिव अवस्था होती है, जब गन्ने की फसल की वानस्पतिक वृद्धि काफ़ी तेज़ी से होती है, यानी जुलाई और अगस्त के महीने में ये सबसे ज़्यादा उसको नुकसान जो है वो पहुंचाते हैं। तो इसका जो डैमेजिंग टाइम है वो है जुलाई और अगस्त है। और कपूर के अनुसार जो है वो, कपूर जो इंटोमोलॉजिस्ट थे उनके अनुसार क्या है कि अधिक प्रकोप होने पर गन्ने की फसल में 38 से 100% तक ये जो है वो उसको डैमेज कर देते हैं, ठीक है, यानी काफ़ी जो है वो इसको नुकसान पहुंचाते हैं गन्ने की फसल में, ठीक है। तो ये इसके जो है वो, वो होते हैं। अब इसके बात करेंगे कि इसकी जो ये कैसे करते हैं कि प्रारंभ में गन्ने की निचली पत्तियां सूखती हैं एवं कुछ दिन पश्चात पूरी मध्य कलिका सूख करके क्या करती हैं, डेड हार्ट काट करती हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, सबसे पहले जो है वो पत्तियों को नीचे से काट देते हैं और सबसे पहले क्या होती हैं, इसकी जो गन्ने की निचली पत्तियां होती हैं वो सूखती हैं और फिर उसके बाद ऊपरी पत्तियां भी सूखने लगती हैं। और हम जब उसको आसानी से उखाड़ते हैं, हाथ से छूते हैं, तो आसानी से पत्तियां क्या होती हैं, उखड़ आती हैं। और ये जो अवस्था होती है उसे हम क्या करते हैं, डेड हार्ट, ठीक है, यानी पत्तियों में गन्ने के पौधे में डेड हार्ट भी ये जो है वो बना देती हैं, ठीक है, जिससे पौधे काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं और पौधों की वृद्धि जो है वो रुक जाती है। जिस गन्ने पर अगोला बेधक या कीट का प्रकोप होता है उन पौधों पर यह कीट भी पाया जाता है, परंतु जिन पौधों पर इसका पहले आक्रमण हो गया है उन पर अगोला बेधक कीट नहीं मिलता है, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं कि जो सूट बोरर होता है, ठीक है, जो शुगर केन का सूट बोरर कीट होता है, वो अगर Gurdaspur Borer का अटैक हो चुका है प्लांट पे तो सूट बोरर का अटैक नहीं होता है। और जहाँ पर अगोला बेधक का अटैक हुआ है वहाँ पर Gurdaspur Borer का अटैक भी हो सकता है, ठीक है। तो ये इसमें मेजर जो है वो डिफरेंट जो है वो होता है, ठीक है। पेड़ की फसल पर इसका प्रकोप जो है वो कम होता है, ठीक है। जो रैटून क्रॉप होती है, रैटूनिंग होती है, रैतून क्रॉप होती है, उस पर इसका प्रकोप जो है वो कम देखा गया है। और इसका प्रकोप प्रायः जून के अंत में तथा जुलाई के प्रथम सप्ताह में अधिक देखा गया है। यानी जून से लेकर के मेजर बात हम करें तो जून से लेकर के अगस्त के बीच में इसका प्रकोप सबसे अधिक होता है, ठीक है। इसके बाद इसके जीवन इतिहास की बात करेंगे, इसका लाइफ साइकिल कैसा होता है। तो इसके जीवन चक्र में चार अवस्थाएं होती हैं। कौन कौन सी? अंडा अवस्था, एग, ठीक है, सूड़ी अवस्था जिसे हम लार्वी कहते हैं, तीसरी कृमि कोश अवस्था यानी प्यूपा अवस्था तथा प्रौढ़ मिलती है, ठीक है। तो इसका जो जीवन चक्र होता है वो पूर्ण जीवन चक्र होता है, एग, लार्वी, प्यूपा और एडल्ट। इसमें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस जो है वो पाया जाता है, ठीक है। अंडे अवस्था में क्या होता है, एग अवस्था में मादा कीट मैथुन के पश्चात शाम को गन्ने की पत्तियों की निचली सतह पर प्रायः झुंडों में अंडे देती है, ठीक है। जो इनका एग लेइंग होता है वो झुंडों में अंडे देती है। मादा जो होती है वो शाम के समय पत्तियों में, गुच्छों में, झुंडों में अंडे देती है और पत्तियों की निचली सतह पे जो है वो एग लेइंग देती है, ठीक है। तो ये इनके अंडे होते हैं और अंडों की क्या विशेष, इस प्रकार से इनका जीवन चक्र होता है, ठीक है। इसमें जो है इनका जो लाइफ साइकिल होता है उसमें एडल्ट अवस्था होती है, एग अवस्था, एग पहली अवस्था क्या होती है एग, दूसरी जो है वो लार्वी अवस्था होती है, तीसरी अवस्था जो है प्यूपा होती है और चौथी होती है एडल्ट अवस्था। तो इन चार अवस्थाओं में इनका जो है वो जीवन चक्र बटा होता है। और इसमें किस प्रकार का जीवन चक्र पाया जाता है, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है, यानी पूर्ण जीवन चक्र जो है वो पाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार की जो इनका जो लाइफ साइकिल होता है वो गर्मी में कम होता है और ठंडी के दिनों में अधिक बढ़ जाता है। यानी ठंडी के दिनों में एग लेइंग का जो पीरियड होता है, लार्वी का जो कन्वर्ट करने का पीरियड होता है, लार्वी से प्यूपा और एडल्ट में परिवर्तित का जो पीरियड होता है वो अधिक हो जाता है। तो इस प्रकार से इनका जीवन चक्र जो है वो चेंज होता रहता है गर्मी और ठंडी की वजह से, ठीक है। इसके बाद प्रारंभ में अंडे जो है उनका रंग क्या होता है, पीताभी यानी पीला श्वेत होता है, जो कि बाद में भूरे रंग का हो जाता है। अंडा जो है वो क्या होता है, चपटा होता है तथा लगभग एक एम एम व्यास का होता है, ठीक है। तो अंडे चपटे और एक एम एम व्यास के होते हैं। अंडे साधारण दशाओं में दो से पाँच दिनों में पककर फूट जाते हैं। कितने दिनों में पक के फूट जाते हैं? दो से पाँच दिनों में जो है वो पक करके फूट जाते हैं, ठीक है। इसके बाद जो दूसरी अवस्था होती है वो सूड़ी अवस्था होती है, जिसे हम लार्वी स्टेज कहते हैं। लार्वी स्टेज में क्या होता है, अंडे से निकलने के पश्चात नवजात सूड़ियाँ दूसरी या तीसरी पोरी में सामूहिक रूप से घुसती हैं तथा इस अवस्था को पोरी से चार से चालीस से पचास सूड़ियों तक पाई जाती हैं, ठीक है। तो जो लार्वी अवस्था होती है उसमें क्या होता है कि अंडे से निकलने के पश्चात नवजात सूड़ियाँ दूसरे या तीसरी पोरी सामूहिक रूप से घुसती हैं। इस अवस्था में पोरी में 40 से 50 सूड़ियाँ तक जो है वो पाई जाती हैं, ठीक है। तो जो इनकी लार्वी होती है वो एक से दूसरे में, एक प्लांट से दूसरे प्लांट में प्रवेश करती हैं और फिर वो जो है उससे क्या होता है कि वो एक दूसरे में ट्रांसफ़र हो जाती हैं, मतलब एक पौधे से दूसरे पौधे में सूड़ियों का आवागमन जो है वो हो जाता है। ये हमको देखने को मिलती है, ठीक है। एक प्लांट से फिर दूसरे प्लांट्स में अटैक करने लगती हैं और लगभग 40 से 50 सूड़ियाँ तक जो है वो पाई जाती हैं, ठीक है। पूरे झुंड में लगभग 40 से 50 तक जो है वो सूड़ियाँ पाई जाती हैं और ये प्रत्येक भाग में जो है वो मूवमेंट करती रहती हैं, ठीक है।
और प्रारंभ में सूड़ी लगभग दो दशमलव पाँच एम एम की लंबी गुलाबी रंग की होती हैं और लगभग एक सप्ताह के बाद यह सूड़ियाँ अंदर से मुलायम भाग को खाती हुई निरंतर बढ़ती रहती हैं और पूर्ण विकसित होती रहती हैं, ठीक है। मतलब कि बड़ी जब हो जाती है तीस से पैंतीस एम एम की हो जाती हैं। सूड़ियों में किस प्रकार के मुखांग होते हैं? बाइटिंग एंड चेविंग टाइप के, ठीक है, काटने और चबाने वाले मुखांग होते हैं और वो निरंतर प्लांट को डैमेज करती रहती हैं, ठीक है। शुरुआत में छोटी होती हैं लेकिन बाद में जो है वो लगभग तीस से पैंतीस एम एम की जो है वो हो जाती हैं। और इनके शरीर पर जो है वो बैगनी रंग की चार धारियाँ पाई जाती हैं। सूड़ियों का रंग क्या होता है? गुलाबीपन लिए हल्का भूरा होता है और एक पोरी के ऊपर भाग में एक छिद्र बनाती हैं जो कि सफ़ेद रेशमी धागे से बंद कर देती हैं, ठीक है। यानी एक पोरियों पे ये छिद्र करती हैं और उस पर क्या होता है, उस पर सफ़ेद रेशमी धागे से बंद देती हैं और प्यूपेशन में, प्यूपा पीरियड में चली जाती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इनका जो है वो लाइफ साइकिल होता है। अगली अवस्था सूड़ी लगभग 21 से 34 दिनों में पूर्ण विकसित होकर के पोरी के अंदर ही कोशावस्था में बदल जाती है, ठीक है। यानी कि जो सूड़ियाँ होती हैं वो 21 से पच्चीस पैंतीस दिनों, 21 से लगभग 34 से 35 दिनों में ये क्या करती हैं, प्यूपेशन में चली जाती हैं, यानी प्यूपल स्टेज में कन्वर्ट हो जाती हैं। और प्यूपेशन में कैसे चली जाती हैं, पोरियों में छेद करती हैं और फिर अपने आप को एक रेशमी धागे से कवर कर लेती हैं और प्यूपावस्था में कोशावस्था में परिवर्तित हो जाती हैं। इनकी जो प्यूपावस्था होती है, कोशावस्था होती है, वो पूर्ण विकसित हो जाने पर सूड़ी जाड़े के मौसम में शीत निष्क्रियता, ठीक है, शीत निष्क्रियता में चली जाती हैं, जिसको हम कहते हैं हाइबरनेशन। तो शीत निष्क्रियता में ये जाड़े के दिनों में चली जाती हैं और फिर जब थोड़ा सा मौसम परिवर्तित होता है तो फिर इनके एडल्ट जो है वो एडल्ट्स जो है वो निकलते हैं प्यूपा से। यह बनाए हुए छिद्र की तरफ मुंह करके कोशावस्था में बदलती हैं। कोशावस्था जैसे कोकून के अंदर जो है वो होती है, ठीक है। कोशावस्था किसके अंदर होती है? कोकून के अंदर होती है। और कृमिकोश भूरे रंग का लगभग 10 एम एम लंबा तथा 3.5 एम एम लंबा जो है वो मोटा जो है वो लगभग 6 से 7 दिनों की होती है, ठीक है। तो इनका जो कोशावस्था होती है, प्यूपल पीरियड होता है, वो 6 से 7 दिनों का होता है। और इसके पश्चात फूटने पर सूड़ियों द्वारा बनाए गए छिद्र के द्वारा प्रौढ़ कीट बाहर जो है वो निकलते हैं, ठीक है। तो 6 से 7 दिनों की अवस्था को पूर्ण करने के बाद जो कोसा होती है, कोशावस्था होती है, इनके जो प्यूपा होते हैं उससे एडल्ट जो है वो बाहर जो है वो निकल आते हैं, ठीक है। और जो एडल्ट होते हैं उनके बारे में जानते हैं। प्रौढ़ के कीट भूरे रंग का लगभग 10 एम एम लंबा तथा 3.5 एम एम जो है मोटा होता है, ठीक है। तो उसकी लंबाई साढ़े तीन से 10 एम एम तक जो है वो होती है आपके एडल्ट इंसेक्ट की।
इसके अगले पंख पीलापन लिए होते हैं, भूरे रंग के होते हैं, जिनके किनारे पर छोटे धब्बे पाए जाते हैं और कृमि कोष से निकलने के पश्चात प्रौढ़ कीट प्राय दूसरे कीट से मैथुन करते हैं। बाद में मादा से दो दिन पश्चात अंडा देना प्रारंभ कर देती है। इनका जो जीवन चक्र होता है वो 31 से 48 दिनों का होता है और साल में इनकी लगभग तीन पीढ़ियाँ जो है वो पाई जाती हैं। कीट का प्रकोप सहसा जुलाई से नवंबर के अंत तक जो है वो रहता है, ठीक है। इसमें लगभग तीन पीढ़ियाँ, तीन जनरेशन पाई जाती हैं और इनका अटैक जो है जुलाई से लेकर के नवंबर तक ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इनके एडल्ट होते हैं। अब इसके बारे में हम कंट्रोल के बारे में बात करेंगे कि इनके नियंत्रण के बारे में, ठीक है। अब बात आती है नियंत्रण की। अभी तक तो हमने इनके जीवन चक्र के बारे में बताया, तो नियंत्रण की कई सारी विधियाँ होती हैं। जनरली हम कीट को नियंत्रण करने के लिए हमको जो है वो कुछ फिजिकल मेथड्स हैं, ठीक है, फिजिकल मेथड्स हैं, केमिकल मेथड हैं, बायोलॉजिकल मेथड हैं, इन सभी का उपयोग, कल्चरल मेथड्स हैं, इनका उपयोग करके हमको इनका नियंत्रण जो है वो किया जाता है, ठीक है। तो कुछ हम सबसे पहले हम कुछ कल्चरल मेथड्स हैं, फिजिकल मेथड्स हैं, उसको अप्लाई करते हैं और इसके बाद फिर हम केमिकल मेथड का यूज़ करते हैं। तो इसके अंतर्गत क्या होता है, जैसे कि जिन खेतों में पेड़ी ना रखनी हो उसमें से जड़ निकाल कर मई के अंत तक नष्ट कर देना चाहिए, ठीक है। तो ये ध्यान देना चाहिए कि जिसमें हमको रैतून नहीं रखना है, जड़ नहीं निकलना है, उस प्लांट को क्या करना चाहिए, काट करके निकाल देना चाहिए। और एक चीज़ और है कि जहाँ पर बार बार जिस फसल में इस कीट का प्रकोप, गुरदासपुर बोरक का जहाँ पर बार बार प्रकोप हो रहा हो, उसमें गन्ने की फसल नहीं लेना चाहिए। एक दो साल तक उसमें गैप कर देना चाहिए, कोई अन्य फसल उसमें ले लीजिए। तो क्रॉप रोटेशन को चेंज करते रहना चाहिए, मतलब अदल बदल कर फसलों को आप बोते रहिए। एक दो साल गैप कर दीजिए, कोई अन्य फसल ले लीजिए, तो इस कीट का प्रकोप क्या होता है, कम हो जाता है। और क्या चीज़ें हैं कि जैसे भी हम हमको डीप प्लाविंग करनी चाहिए, ठीक है। गर्मी के दिनों में जब तापमान काफ़ी ज़्यादा होता है, यानी कि आपका जो है वो मई जून के महीने में, उस समय हमको डीप प्लाविंग, गहरी जुताई कर देना चाहिए, जिससे इसके एग्स जो है और लार्वी हो या प्यूपा हो, वो सारे जो है वो क्या होते हैं, नष्ट हो जाएं, ठीक है। तो इस बात का हमें विशेष ध्यान देना चाहिए। और जून जुलाई के महीनों में पत्तियों को निरीक्षण करके अंडों को नष्ट कर देना चाहिए, ठीक है। आप जब क्रॉप ले रहे हैं तो फिजिकली रूप से जो है वो मॉनिटरिंग करना चाहिए, फसल की निरीक्षण करना चाहिए। और जहाँ पर इनके अंडे के झुंड दिखाई दें पत्तियों की निचली सतह पर, उसको तुरंत तोड़ करके जला देना चाहिए, जिससे इनकी संख्या को हम नियंत्रित कर सकते हैं। और अगर थोड़ा सा लार्वी दिखाई दे रही हैं, ठीक है, इनकी सूड़ियाँ दिखाई दे रही हैं, तो उसको भी हमको कलेक्ट करके डिस्ट्रॉय जो है वो कर देना चाहिए, ठीक है। इससे इनकी संख्या हम नियंत्रित कर सकते हैं। और जुलाई अगस्त के ग्रसित गन्नों को काट कर नष्ट कर देना चाहिए। अगर मान लीजिए कीट से ग्रसित जो गन्ने की फसल है उसको थोड़ा, अगर थोड़ा बहुत है तो उसको काट करके बिल्कुल नष्ट कर देना चाहिए, ठीक है, जिससे अन्य उनकी संख्या ज़्यादा ना हो सके और अन्य हमारे पौधों में वो उसका प्रकोप ना हो सके। तो इस प्रकार से हम कई विधियां हैं इसको नियंत्रण जो है वो कर सकते हैं।
और जहाँ तक हो सके कई सारी जो है वो प्रतिरोधी किस्में हैं, जैसे सी ओ ग्यारह सत्तावन, ग्यारह अट्ठावन, अड़सठ बारह तथा सी ओ जे छियालीस चौंसठ को जो है वो लगाना चाहिए। यानी इस कीट के प्रति जो प्रतिरोधी प्रजातियां हैं उनका प्रयोग हमको गन्ने की फसल के लिए करना चाहिए। और प्रभावित गन्ने में टुकड़ों को 0.2 परसेंट ट्राइक्लोरफॉन डिक्लिक्स के घोल में दो घंटे डुबाने के बाद बोना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार के जो ट्राइक्लोरोफॉन है, कुछ सोल्यूशंस है, कुछ केमिकल हैं, तो गन्ने की पेड़ी लगाने के पहले उसमें डीप करना चाहिए और उसमें डीप करके उसको लगाना चाहिए, जिससे हम गन्ने की फसल को बचा सकें। यदि कीट का प्रकोप हो गया है तो निम्नलिखित दवाओं को छिड़कना चाहिए, ठीक है। इसे 1200 से 1500 लीटर पानी में मिलाकर 15 दिन के अंतरपाल पर जो है वो देना चाहिए। कौन कौन सी दवाएं हैं? जैसे गामा बीएससी है, ट्वेंटी ई का प्रयोग करना चाहिए, इंडोसल्फान हो गया, इसका यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो इस केमिकल का प्रयोग करके इनकी संख्या को नियंत्रित करना चाहिए। इसके बाद कुछ प्राकृतिक शत्रु हैं, कुछ नेचुरल एनिमीज़ हैं, बायोलॉजिकल कंट्रोल के अंतर्गत कुछ प्राकृतिक शत्रु हैं जिनका प्रयोग करके हम जो है वो इसका कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ एग परजीवी हैं जिसको हम कहते हैं egg eggs parasite, egg parasites हैं, ठीक है। कुछ एग पैरासाइट्स हैं जैसे आपके ट्राइकोगर्मा स्पीसीज हो गई, ठीक है। और कुछ लार्वल पैरासाइट हैं जैसे आपके जो है वो एपेंटेलिस फ्लेविस हो गए, ठीक है, एपेंटेलिस फ्लेविस हो गए, स्टर्मीफोस इन्फेस हो गए। और कुछ जो है वो आपके प्यूपल पैरासाइट्स हैं, क्या है, प्यूपल पैरासाइट्स, प्यूपल पैरासाइट्स हैं जैसे आइसोटीमा जिवेनिसिस। तो ठीक है, तो इस प्रकार से कुछ आपके एग परजीवी हैं, अंडे परजीवी हैं जैसे ट्राइकोगर्मा स्पीसीज, और सूड़ी परजीवी हैं, लार्वल परजीवी हैं जैसे आपके एपेंटेलिस फ्लेविस हो गए और स्टर्मिफोस इन्फेंस हो गए। और कुछ प्यूपल परजीवी हैं आइसोटीमा जिवेनिसिस जैसे हैं। इन जो ये पैरासाइट्स हैं, ठीक है, ये अपना होस्ट बना लेते हैं लार्वा को, प्यूपा को और एग्स को। इस इंसेक्ट को जो है वो हमको जो है वो काफ़ी संख्या में खेत में छोड़ने से इनकी संख्या को नियंत्रित किया जा सकता है। तो ये जैविक नियंत्रण के अंतर्गत आता है, इससे भी इनकी संख्या को हम नियंत्रित कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हम सक्सेसफुली कंट्रोल करके कई सारी उपयोगी विधियों का प्रयोग करके सही गन्ने की फसल का प्रबंधन करके हम गुरदासपुर बोरर से गन्ने की फसल को बचा सकते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में स्टूडेंट इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम नए टॉपिक के साथ आपसे फिर मिलेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।